Hello everyone, I welcome all the students in our YouTube channel Universal Institute. आज का टॉपिक है plant life cycles and alternation of generations. इस टॉपिक को हम डायरेक्ट स्टार्ट करने के पहले एक बार ब्रायोफाइट्स का लाइफ साइकिल स्टडी करेंगे, क्योंकि ब्रायोफाइट्स का लाइफ साइकिल स्टडी करने के बाद आप इस टॉपिक को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। अब बात करते हैं लाइफ साइकिल ऑफ ब्रायोफाइट्स की। एक एक लाइन आपकी क्लियर हो जाएगी क्योंकि हमने यहाँ पे एनसीईआरटी के साथ कुछ एक्स्ट्रा डायग्राम्स भी दे रखे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The plant body of bryophytes is more differentiated than that of algae. इसका मतलब ये हुआ कि जो ब्रायोफाइट है इसमें root stem leaf like structure जो एल्गी में बिल्कुल भी नहीं थे, यहाँ पे अपीयर होना स्टार्ट हो जाते हैं। एल्गी किस में आता है? थैलोफाइटा में आता है। और प्लांट का क्लासिफिकेशन जब हम करते हैं तो थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नो और उसके बाद एनजीओ आता है। तो क्योंकि थैलो के बाद ब्रायोफाइटा आ रहा है, इसलिए एल्गी के कंपैरिजन में ब्रायोफाइटा ज़्यादा एडवांस होगा। और ज़्यादा एडवांस का मतलब क्या हुआ, वहाँ root stem leaf like structure नहीं थे, लेकिन यहाँ पे होंगे। फिर अगला पॉइंट है इट इज थैलस लाइक। अब देखिए इट इज थैलस नहीं है, ऐसा नहीं बोला कि इट इज थैलस, क्या बोला है? इट इज थैलस लाइक। मतलब सबसे पहले थैलस क्या है? थैलस वो प्लांट स्ट्रक्चर होता है, वो प्लांट बॉडी होती है जिसमें रूट स्टेम लीफ नहीं होता। तो ये कैसा है? ये इसके पास एक्चुअल जो रियल जिसको रूट स्टेम लीफ बोलेंगे, यानी कि वैस्कुलर बंडल के साथ, वो तो इसके पास नहीं है, लेकिन हाँ इसके पास root stem leaf like structure है। और ये स्ट्रक्चर किस तरीके से हो सकते हैं? या तो प्रोस्ट्रेट हो सकते हैं या फिर इरेक्ट। इसका क्या मतलब है प्रोस्ट्रेट और इरेक्ट का? तो इरेक्ट का मतलब है, मैंने अलग से यहाँ पे दे रखा है, एनसीईआरटी में नहीं है ये। Erect means upright in position, और प्रोस्ट्रेट का मतलब क्या है? अ डाउनवर्ड पोजीशन, यानी कि सॉइल के बिल्कुल साथ साथ पैरेलल अगर कोई स्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है जिसको क्या बोलेंगे? प्रोस्ट्रेट। और अगर सॉइल से परपेंडिकुलर कोई स्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है इसको क्या बोलेंगे? इरेक्ट। आप अपने चारों तरफ मैक्सिमम जो प्लांट्स देखते हो वो कैसे होते हैं? इरेक्ट होते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है they lack true roots, stem और लीव्स। तो ट्रू रूट का मतलब क्या होगा? जिसमें वैस्कुलर बंडल हो, स्टेम भी तब हम ट्रू बोलेंगे जब उसमें वैस्कुलर बंडल हो। अब क्योंकि यहाँ वैस्कुलर बंडल नहीं है, लेकिन ये जो स्ट्रक्चर है जैसे राइजॉइड, ये रूट लाइक है, देखने में देखिए ऐसा लग रहा है रूट्स ही हैं जैसे, और ये जो राइजॉइड है ये ये मल्टी सेलुलर होता है या यूनिसेलुलर? तो आंसर है मल्टी सेलुलर भी हो सकता है और यूनिसेलुलर भी हो सकता है। अब एक बार थोड़ा सा इस स्ट्रक्चर को देख ही लेते हैं। तो आप देखिए फर्स्ट वाले डायग्राम में ये जो पूरा प्लांट बॉडी देख रहे हो इसको दो पार्ट में डिवाइड किया है। नीचे वाला जो पार्ट है इसको बोलते हैं गैमेटोफाइट, ऊपर वाले पार्ट को बोलते हैं स्पोरोफाइट। थोड़ा समझते हैं इसको, इसका मतलब क्या है। देखिए जब बोला जाए स्पोरोफाइट तो इसका मतलब ये हुआ, ये वो पार्ट है जिसमें हर एक सेल डिप्लॉयड है। डिप्लॉयड का मतलब होता है जैसे हमारी बॉडी, पूरी बॉडी ही डिप्लॉयड है, मतलब हर एक सेल के अंदर जो क्रोमोसोम्स हैं वो कैसे हैं, पेयर्ड हैं, यानी कि टोटल 23 पेयर क्रोमोसोम। और जब बोला जाए गैमेटोफाइट, है ना, तो गैमेटोफाइट का मतलब होता है कि ये वो पार्ट है बॉडी का जिनकी सेल्स कैसी हैं, हैप्लॉइड, यानी कि यहाँ जो क्रोमोसोम्स हैं वो पेयर्ड नहीं हैं। अब अगर हम अपने बॉडी से कंपेयर करें तो मैंने कहा कि अपना जो पूरा बॉडी है वो कैसा डिप्लॉयड है, यानी कि पूरा बॉडी कैसा हो गया, स्पोरोफाइट हो गया। तो क्या अपने बॉडी में कहीं भी गैमेटोफाइट नहीं है क्या, कोई गैमेटोफाइट वाला पार्ट नहीं है क्या? तो आंसर है कि गैमेटोफाइट का मतलब होता है वो स्ट्रक्चर जिसके, जिससे बाद में गैमीट प्रोड्यूस होगा। तो हमारे पास ऐसा कोई हैप्लॉइड स्ट्रक्चर तो नहीं है जिससे गैमीट प्रोड्यूस हो, लेकिन हाँ जो गैमीट है उसको ही समझने के लिए मोटा मोटा अगर समझना हो तो आप समझ सकते हैं कि जो स्पर्म और एग है यही किसको रिप्रेजेंट करेंगे, गैमेटोफाइट को रिप्रेजेंट करेंगे। एक्चुअल में गैमेटोफाइट का मतलब ये नहीं होता, गैमीट्स नहीं होता है, गैमीट्स तो गैमेटोफाइट प्रोड्यूस करता है। लेकिन अगर प्लांट्स के साथ कंपैरिजन कर, करना ही है अगर समझने के लिए तो ऐसे समझ सकते हैं। अब देखिए तो स्पोरोफाइट में आप देख सकते हैं कैप्सूल दिख रहा है आपको, स्टॉक दिख रहा है, स्टॉक के नीचे वाला जो पार्ट होता है इसको फुट बोलते हैं, और stem like structure, leaf like structure दिख रहा है आपको। दूसरे वाले डायग्राम में भी आप देख सकते हैं ज़्यादा अच्छे तरीके से, यहाँ भी राइजोइड्स हैं और गैमेटोफाइट, स्पोरोफाइट, और एक ये एक्चुअल स्ट्रक्चर है। ये तो थ्योरेटिकल हो गया और ये एक्चुअल स्ट्रक्चर, एक्चुअल पिक्चर है इसकी फ्यूनेरिया की। तो आप यहाँ देख सकते हैं कैप्सूल है, सीटा है, और ये क्या है, स्पोरोफाइट। और ये नीचे जो ग्रीन कलर का पार्ट आप देख रहे हैं ये क्या है, गैमेटोफाइट है। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट में आते हैं। The main plant body of the bryophyte is haploid. अब इसका क्या मतलब है, देखिए ये जो फर्स्ट वाला डायग्राम था इसमें ऐसा नहीं है कि जब भी मैं आपसे कहूँ कि फ्यूनेरिया का स्ट्रक्चर कैसा होता है तो आप बोले कि यार उसमें तो एक कैप्सूल होता है, स्टॉक होता है और नीचे उसके leaf like stem like structure होते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। ये जो स्पोरोफाइट वाला पार्ट है ये लाइफ के हर स्टेट में नहीं होता है। फ्यूनेरिया के कुछ स्टेट, कहना चाहिए लाइफ के हाफ पार्ट में होता है, हाफ पार्ट में नहीं होता है। आगे जब हम लाइफ साइकिल देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो स्पोरोफाइट वाला पार्ट है ये पूरे थ्रू आउट लाइफ उसके साथ नहीं रहता है। तो थ्रू आउट लाइफ क्या रहता है? गैमेटोफाइट, ये नीचे वाला ग्रीन पार्ट। तो जब आपसे ये पूछा जाए कि बताइए फ्यूनेरिया का या ब्रायोफाइट का मेन बॉडी पार्ट वो कैसा है, तो आप कहेंगे वो हैप्लॉइड है, यानी कि bryophyte. It produces gametes, hence it is called gametophyte. अभी जो मैंने आपको समझाया कि भाई गैमेटोफाइट क्या होता है, तो गैमेटोफाइट वो पार्ट होता है जिससे गैमेट प्रोड्यूस होता है। फिर इसके बाद सेक्स ऑर्गन्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ब्रायोफाइट के लिए मेल सेक्स ऑर्गन का नाम क्या है? एंथ्रीडियम। फीमेल सेक्स ऑर्गन का नाम क्या है? आर्किगोनियम। जो आर्किगोनियम, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है? फ्लास्क लाइक होता है। मेल सेक्स ऑर्गन जो है, इनसे जो गैमीट प्रोड्यूस होते हैं कैसे होते हैं? बाईफ्लैजिलेट होते हैं, यानी दो फ्लैजिला होता है। इनका नाम क्या है? एंथेरोजॉइड्स नाम है इनका। और जो फीमेल सेक्स ऑर्गन में एग प्रोड्यूस होंगे, एक फीमेल सेक्स ऑर्गन के अंदर एक ही एग, सिंगल एग प्रोड्यूस होता है। अब इसके बाद ये जो प्लांट्स हैं ये ऐसे एरिया में मिलते हैं जहाँ पे ह्यूमिडिटी रहती है, और जब वहाँ वाटर इन्हें अपने एटमॉस्फेयर में मिलेगा, तब नहीं मिलेगा तो, तो रिप्रोडक्शन नहीं होगा। और जब वाटर मिलेगा इनको एटमॉस्फेयर में, तब सराउंडिंग में जब वाटर इनके पास होगा, तब जो एंथेरोजॉइड है वो वाटर में रिलीज हो जाएँगे और फ्लैजिला की हेल्प से कहाँ चले जाएँगे? फीमेल सेक्स ऑर्गन के पास, और वहाँ जा करके एग के साथ फ्यूज कर जाएँगे। अब जो जाइगोट बना है इसमें फटाफट रिडक्शन डिवीजन या मियोसिस नहीं होगा, बल्कि ये जो जाइगोट है, इस डायग्राम में आप देखिए ज़्यादा अच्छे से आपको समझ में आएगा। ये येलो कलर का जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं जाइगोट है, और यहाँ आप देख सकते हैं मेल सेक्स ऑर्गन और फीमेल सेक्स ऑर्गन, और यहाँ से ये फ्यूजन हुआ स्पर्म का एग के साथ, और क्या बन गया? जाइगोट बन गया। अब ये जो जाइगोट है इसमें डिवीजन स्टार्ट होगा। कौन सा डिवीजन? माइटोसिस। तो माइटोसिस, माइटोसिस के बाद ये स्ट्रक्चर बनेगा जो स्टार्टिंग में आपने देखा था, यही स्ट्रक्चर तो आपने देखा था फुट सीटा कैप्सूल वाला। तो इस स्ट्रक्चर को क्या बोलेंगे? स्पोरोफाइट। तो मतलब क्या हुआ कि जाइगोट जो है वो डायरेक्ट मियोसिस करके हैप्लॉइड सेल नहीं बना रहा है, बल्कि पहले एक, एक स्ट्रक्चर बना रहा है, जिस स्ट्रक्चर को हमने क्या नाम दिया है? स्पोरोफाइट। क्यों नाम दिया? क्योंकि ये डिप्लॉयड है, और ऑब्वियसली पूरा स्ट्रक्चर ही अगर बन रहा है तो ये मल्टी सेलुलर बॉडी होगी। The sporophyte is not free living. अब आप देखिए ये जो पार्ट बना है फुट सीटा कैप्सूल वाला यानी स्पोरोफाइट, ये किसके साथ अटैच है? ग्रीन कलर वाले पार्ट से अटैच है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये इंडिपेंडेंट नहीं हुआ ना, इसका अटैचमेंट गैमेटोफाइट के साथ क्यों है? क्योंकि गैमेटोफाइट से इसको क्या चाहिए? फूड चाहिए, न्यूट्रिशन चाहिए।
अब some cells of the sporophyte undergo reduction division. अब ये जो कैप्सूल है, कैप्सूल के अंदर रिडक्शन डिवीजन होगा यानी मियोसिस होगा, और मियोसिस से क्या बन जाएंगे, बहुत सारे स्पोर्स बनेंगे। और ये स्पोर्स आप डायग्राम में देख सकते हैं, आगे जाकर के इसमें डेवलपमेंट स्टार्ट होगा, राइजॉइड बनना स्टार्ट हो गया, फिर राइजॉइड के बाद इसमें बर्ड्स बनने स्टार्ट हुई, बर्ड्स के बाद आप कंप्लीट यंग गैमेटोफाइट देख सकते हैं। तो जब मैंने आपसे बोला कि फ्यूनेरिया अपने लाइफ के स्टे, इसका जो मेन बॉडी होता है वो कैसा होता है, यही है मेन बॉडी। और जो आप स्पोरोफाइट देख रहे हैं तो वो तो लाइफ के किसी स्टेट में, बाद वाली स्टेट में आएगा, बाकी जो मेन बॉडी है वो कैसा है, इस तरीके से। अब आगे देखते हैं, तो ये यहाँ पे ब्रायोफाइट का जो लाइफ साइकिल है ये हो गया कंप्लीट। अब हम बात करेंगे plant life cycle and alternation of generation, ये जो अपना मेन टॉपिक है। अब हम यहाँ पे आएंगे। तो अभी जो फ्यूनेरिया के बारे में हमने बात की, इसके बारे में बात करना इसलिए जरूरी था क्योंकि जो अपना मेन हेडिंग है प्लांट लाइफ साइकिल, इस हेडिंग का जो फर्स्ट पैराग्राफ है, उस फर्स्ट पैराग्राफ में जो वर्ड्स यूज किए हैं वो वर्ड्स को अच्छे से समझने के लिए ब्रायोफाइट्स का लाइफ साइकिल आपके दिमाग में बिल्कुल क्लियर पिक्चर बनना चाहिए, तभी आप फर्स्ट पैराग्राफ को समझ पाएंगे। अब यहां से अपना मेन टॉपिक स्टार्ट हो रहा है। इसकी फर्स्ट लाइन है, in plants both haploid and diploid cells can divide by mitosis. तो देखिए, हमें पता है कि माइटोसिस में चाहे वो हैप्लॉयड हो या डिप्लॉयड सेल हो, दोनों में क्या हो सकता है, दोनों में डिवीजन हो सकता है। हैप्लॉयड से माइटोसिस के बाद जो नेक्स्ट जनरेशन आएगी वो कैसी होगी, हैप्लॉयड, और डिप्लॉयड के बाद जो नेक्स्ट जनरेशन आएगी वो कैसी होगी, डिप्लॉयड होगी। ये तो बेसिक नॉलेज हो गया। अब जब आप इस लाइन को पढ़ें तो आपके दिमाग में फ्यूनेरिया का ही लाइफ साइकिल चलना चाहिए। इन प्लांट्स बोला है तो आप इन प्लांट्स की जगह पे दिमाग में आपके क्या आना चाहिए, फ्यूनेरिया। फिर क्या बोल रहा, बोथ हैप्लॉयड एंड डिप्लॉयड। जब हैप्लॉयड बोले तब आपके दिमाग में क्या आना चाहिए, हैप्लॉयड का मतलब हो गया यहाँ पे स्पोर से, और डिप्लॉयड का मतलब यहाँ पे किससे हो गया, जाइगोट से। तो अब इस लाइन को ऐसे भी पढ़ सकते हैं, in Funaria both spores and zygote cells can divide by mitosis. तो देखिए इस डायग्राम में यही तो दिखाया था कि ये जो हैप्लॉयड सेल है यानी कि स्पोर, इसमें भी माइटोसिस चल रहा है, और वो जो डिप्लॉयड सेल है जाइगोट, उसमें भी माइटोसिस चल रहा है। अच्छा, जो हैप्लॉयड स्पोर्स हैं इनके माइटोसिस से जो फाइनल बॉडी बना है उसको हमने क्या बोल दिया, उसको बोल दिया यंग गैमेटोफाइट। और उधर जो जाइगोट से फाइनल बॉडी बना है उसको क्या बोल दिया, उसको बोल दिया यंग स्पोरोफाइट। ठीक, तो वही यहाँ पे दे रखे हैं, this ability leads to the formation of different plant bodies, haploid and diploid. Haploid किस लिए यूज कर रहे हैं? Young gametophyte. डिप्लॉयड किसके लिए यूज कर रहे हैं? Young sporophyte. तो ये तो फर्स्ट लाइन आपको पूरा फ्यूनेरिया के डायग्राम से रिलेट करेंगे तो अच्छी तरह से समझ में आ जाएगी। चलिए आगे बात करते हैं। The haploid plant body produces gametes. Haploid plant body का मतलब क्या है? वही ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर। और ये क्या प्रोड्यूस करता है? ये गैमीट्स प्रोड्यूस करता है। और कैसे करेगा? ऑब्वियसली माइटोसिस से करेगा। तो जो गैमीट्स है उनका हमने क्या नाम बताया था? हमने बताया था कि भाई एंथ्रोजॉइड होता है और एग होता है। This plant body represents a gametophyte. वही जब ये बोला जा रहा है दिस प्लांट बॉडी, मतलब आपके दिमाग में वही ग्रीन कलर का जो पार्ट अभी आपने देखा है वही पिक्चर दिमाग में आपके चलनी चाहिए। Following fertilization the zygote also divides by mitosis. तो अभी बताया था कि जाइगोट में फिर माइटोसिस स्टार्ट हो जाएगा। To produce a diploid sporophytic plant body. वही वही बात रिपीट हो रही है। Haploid spores are produced by the plant body. Haploid spores meiosis से बनेगा। These in turn divide by mitosis to form a haploid plant body once again. तो ऊपर जो लाइफ साइकिल हमने बताया था, आप दोबारा से देखिए अलग तरीके से यहाँ पे बना दिया है। यहाँ पे कुछ पार्ट्स कम हमने दिखाए हैं। ये देखिए, ये मेन बॉडी था अपना गैमेटोफाइट, यहाँ पे मेल फीमेल, और यहाँ से गैमेट्स इस तरफ आकर के फ्यूज हुए, क्या बना? जाइगोट बना। और जाइगोट से फिर क्या बन गया? फिर स्पोरोफाइट बन गया। स्पोरोफाइट में फिर जो स्पोर्स बने हैं ये स्पोर्स आगे जाकर के ग्रोथ करेंगे। तो ये पूरा वही साइकिल चल रहा है। अब इसके बाद thus during the life cycle of any sexually reproducing plant there is an alternation of generation. अब देखिए अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन का मतलब क्या है। तो भाई अगर फ्यूनेरिया से हम कहें कि भाई, भाई ये बताओ तुम अपने लाइफ में किस किस फॉर्म में थे, तो ये कहेगा कि यार मैं अपनी लाइफ के स्टार्टिंग वाला जो मेरा फेज था तब मैं गैमेटोफाइट हुआ करता था, और तब मैं कैसा हुआ करता था? हैप्लॉइड हुआ करता था। फिर क्या हुआ? फिर हो गया फर्टिलाइजेशन, और फर्टिलाइजेशन के बाद मेरे गैमेटोफाइट वाले पार्ट के साथ साथ और क्या अटैच हो गया? स्पोरोफाइट वाला भी पार्ट अटैच हो गया। तो कहना चाहिए कि इसके लाइफ के दो फेज हुए ना। इसके लाइफ, लाइफ का पार्ट वन था जिसमें केवल ये ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर था, और इसके लाइफ का दूसरा पार्ट था जिसमें ग्रीन कलर के स्ट्रक्चर के साथ साथ ब्राउन कलर का, येलोइश ब्राउन कलर का एक पार्ट और अटैच हो, हो जाता है, और उस पार्ट को क्या बोलेंगे? उस पार्ट को बोलेंगे स्पोरोफाइट।
Thus, during the life cycle of any sexually reproducing plant, there is an alternation of generations between gamete producing haploid gametophyte and spore producing diploid sporophyte. तो ये कह रहा है फ्यूनेरिया कि भाई मेरा जो गैमेटोफाइट वाला फेज था, तब उस वाले फेज में मैं क्या प्रोड्यूस किया करता था, गैमीट्स। और जब स्पोरोफाइट वाला फेज आ गया तब ये क्या प्रोड्यूस करने लग गया, स्पोर्स। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल डायग्राम में क्लियर पता चल रहा है। However, different plant groups as well as individuals representing them differ in the following pattern. अब ये जो आप पैटर्न यहाँ पे देख रहे हो, ऐसा देख के लग रहा है कि भाई 50% इसका जो लाइफ है वो तो ग्रीन पार्ट के साथ या ग्रीन कलर वाले प्लांट बॉडी के साथ है, और इसके लाइफ का जो हाफ पार्ट है वो कैसा है, उसमें स्पोरोफाइट भी ऐड हो गया है। अब ये जो 50-50 का रेशियो है ये, अ, प्लांट प्लांट वेरी करेगा, और इसी के बेसिस पे हमने तीन तरह का लाइफ साइकिल बनाया हुआ है। तो अभी फ्यूनेरिया वाले एग्जांपल में ये जो आप देख रहे हैं ये किस, ये किस वाली कैटेगरी में आएगा, तो आप कहेंगे भाई यहाँ तो Haplontic वाली, Haplontic फेज भी है और Diplontic फेज भी है, तो क्या बोला जाए, इसको कहते हैं Haplo Diplontic. और अगर ऐसा हो कि किसी, जैसे हम अपना एग्जाम्पल ले लें ह्यूमन बॉडी का, तो ह्यूमन बॉडी में क्या होता है, तो भाई लाइफ से लेकर के डेथ तक पूरा जो बॉडी हमारा है वो कैसा है, डिप्लॉयड ही रहता है, तो हम कहेंगे हम तो Diplontic हैं। तो इसी तरह से जो एडवांस प्लांट्स होते हैं जैसे जिम्नोस्पर्म हो गया, एंजियोस्पर्म्स हो गए, इनका जो मेन प्लांट बॉडी होता है ना वो कैसा रहता है, वो डिप्लॉयड होता है, और जो इनका हैप्लॉयड वाला पार्ट है वो इनके लाइफ साइकिल में बिल्कुल थोड़े टाइम के लिए आता है, लेकिन वो इंडिपेंडेंट बिल्कुल नहीं होता है और बहुत कम टाइम के लिए आएगा। तो हम कहेंगे कि भाई जो एडवांस प्लांट्स है जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, उनका जो लाइफ का जो पूरा फेज है वो एक तरह से Diplontic ही है। और कुछ ऐसे होंगे जिसमें Diplontic वाला बहुत, अ, जो टाइम पीरियड है बहुत कम टाइम के लिए रहेगा, उनको क्या बोल देंगे, Haplontic. तो अब चलिए एक एक करके इन पे बात करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है sporophytic generation is represented only by the one celled zygote. अब ये जो पैराग्राफ है, जब इस पैराग्राफ को आप पढ़ें तो आपके दिमाग में क्या पिक्चर चलनी चाहिए, स्पाइरोगायरा की। तो इसमें ये क्या कह रहे हैं, sporophytic generation is, sporophytic generation कौन सी जनरेशन होती है, वो जनरेशन या वो कहना चाहिए, अ, ऑर्गेनिज्म जिसमें डिप्लॉयड सेल हो। इस डायग्राम में आप देखिए, इस डायग्राम में ये जो आप ब्राउन कलर का स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये जाइगोट है, और ये जो जाइगोट है इसमें फिर अगले डायग्राम में क्या किया, इसमें डिवीजन हो गया, रिडक्शन डिवीजन हुआ, और रिडक्शन डिवीजन होने के बाद फिर इसमें जर्मिनेशन स्टार्ट हो गया और वापस से फिर वही लाइफ फॉर्म वापस से फिर उसी स्टेट में आ गया। कहने का मतलब है पूरे लाइफ साइकिल में केवल ये जो जिसको जाइगोस्पोर बोल रहे हैं, इसके जाइगोट का नाम होता है, तो ये जो जाइगोस्पोर है केवल यही रिप्रेजेंट कर रहा है किसे, डिप्लॉयड फेज को। बाकी पूरा फेज आप देख सकते हो वो कैसा है, हैप्लॉयड है। तो इसीलिए इस लाइन में क्या दिया हुआ है, sporophytic generation is represented only by the one celled zygote. अब यही बात अगर हम अपने ह्यूमन बॉडी के बारे में बात करें तो हमारे बॉडी में जो स्पर्म होता है या जो एग होता है केवल यही रिप्रेजेंट कर रहा है किसे, ये हैप्लॉइड जनरेशन को, गैमेटोफिटिक जनरेशन को। तो अगर मैं ह्यूमन, ह्यूमन के, ह्यूमंस के कॉन्टेस्ट में इस बात को बोलूँ तो क्या कहूँगा, ह्यूमन के लिए बात कर रहा हूँ, gametophytic generation is represented only by the one celled sperm और एग। तो अब आप जब ह्यूमन के साथ कंपेयर करके बता रहा हूं तब आप इसको ज्यादा अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। फिर इसमें क्या है, there are no free living sporophyte. अब भाई ये जो स्पोर, स्पोरोफिटिक जनरेशन का जो रिप्रेजेंटेटिव है कौन, जाइगोस्पोर, ये हमने जो अलग से बना रखा है ये अलग से नहीं है, ये इसके अंदर ही रहेगा और ये इंडिपेंडेंट नहीं होता है, ये इंडिपेंडेंट नहीं होता है। ये किस पे डिपेंडेंट रहेगा, ये डिपेंडेंट रहेगा ये हैप्लॉइड प्लांट बॉडी पे। तो ये नो फ्री लिविंग नहीं रहता है। Meiosis in the zygote results in the formation of haploid spores. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फोर स्पोर्स बने हैं। The haploid spores divide mitotically and form gametophyte. और जो हैप्लॉइड स्पोर बने हैं इसमें फिर माइटोसिस होगा और बहुत सारे सेल्स का एक तरह से क्लस्टर बन जाएगा और एक तरह से स्पाइरोगायरा का एक फिलामेंट बन जाएगा। The dominant photosynthetic phase in such plant is free living gametophyte. आप जब कभी भी स्पाइरोगायरा गायरा को कभी अ, अगर देखोगे पिक्चर तो वो ग्रीन कलर के फिलामेंट्स ही देखोगे। तो ये कैसा है, ये डोमिनेंट है, क्योंकि आप अक्सर कभी भी ऐसा नहीं है कि आप स्पाइरोगायरा आपने पानी में हाथ डाला बाहर निकाला तो आपके हाथ में जाइगोस्पोर आ गया, बोला मेरे को जल्दी से पानी में डाल दो, ऐसा कुछ नहीं होगा। जाइगोस्पोर आपको नहीं मिलेगा। तो आप जो जनरली देख रहे हो स्पाइरोगायरा को वो किस, इस, किस फॉर्म में देख रहे हो, ग्रीन कलर के फिलामेंट की फॉर्म में। तो इसलिए क्या वर्ड यूज किया, the dominant photosynthetic phase in such plant is the free living gametophyte. और ये स्पाइरोगायरा कैसा होता है, फ्री लिविंग होता है। This kind of life cycle is termed as haplontic. अब क्योंकि इसके पूरी लाइफ में ये जो मे, ये जो ऑर्गेनिज्म है ये हैप्लॉइड ही रह गया बेचारा, डिप्लॉयड थोड़े टाइम के लिए बना केवल, पूरे लाइफ साइकिल ये कैसा रह गया, हैप्लॉइड ही रह गया, तो इसलिए इसको क्या बोल देंगे, Haplontic Life Cycle. तो स्पाइरोगायरा के अलावा और भी एग्जाम्पल है, वॉल्वॉक्स हो गया, क्लेमाइडोमोनास हो गया। ये तो हो गई बात Haplontic Life Cycle की।
अब बात करते हैं Diplontic life cycle. जब Diplontic life cycle बोला जाए तो आपके दिमाग में क्या पिक्चर आनी चाहिए? जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म के लाइफ साइकिल की, या फिर आप अपने ह्यूमन बॉडी से भी इसको रिलेट कर सकते हैं। तो देखिए, on the other extreme is the type wherein the diploid sporophyte is the dominant photosynthetic independent phase of the plant. तो भाई जितने भी आसपास आप प्लांट्स देख रहे हो वो कैसे कैसे, वो किस फॉर्म में है? वो डिप्लॉयड फेज में है, तो इसलिए क्या वर्ड यूज किया? डोमिनेंट। फोटोसिंथेटिक है और इंडिपेंडेंट है। The gametophytic phase is represented by the single to few celled haploid gametophyte. इस लाइन को अच्छी तरह से समझ लीजिए। कह रहे हैं कि जो गैमेटोफाइट है, अगर मैं एंजियोस्पर्म की बात करूं तो दो तरह के गैमेट्स होते हैं, मेल और फीमेल। जो मेल गैमेट है वो किस स्ट्रक्चर के अंदर बनेगा? पॉलन ग्रेन के अंदर बनेगा। और जो फीमेल गैमेट है वो किस स्ट्रक्चर के अंदर बनता है? वो एम्ब्रियो सैक के अंदर बनता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो पॉलन ग्रेन है वो मेल गैमेटोफाइट हुआ और जो एम्ब्रियो सैक है वो फीमेल गैमेटोफाइट हुआ। और जो पॉलन ग्रेन होता है वो कैसा होता है? जिस टाइम पे पॉलिनेशन होगा तो वो टू या थ्री सेल्ड हो सकता है। तो इसीलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? Single to few celled haploid gametophyte. This kind of life cycle is termed as diplontic. All seed bearing plants that is gymnosperms and angiosperms follow this pattern. तो आप जब इस लाइन को पढ़ें तो आप साथ साथ एनसीईआरटी का वो वाला डायग्राम जो एंजियोस्पर्म का लाइफ साइकिल बनाया हुआ है इस, इस टॉपिक के जस्ट पहले वाले पेज में, आप उसको एक बार देख लें। चलिए आगे बात करते हैं। ब्रायो, अब बात करेंगे haplodiplontic. Bryophytes and pteridophytes interestingly exhibit an intermediate condition. अभी हमने दो तरह के ऑर्गेनिजम्स देखे, एक ऑर्गेनिज्म केवल जो हैप्लॉइड फेज है उसमें मेनली रहता है और एक ऑर्गेनिज्म जो डिप्लॉयड फेज है मेनली उसमें रहता है। लेकिन ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट ऐसे हैं जो हैप्लॉइड और डिप्लॉयड दोनों में ही कहना चाहिए कि एक कंसीडरेबल टाइम तक वो एग्जिस्ट करते हैं। तो इसीलिए इनका जो लाइफ साइकिल इसको क्या बोल देंगे? Haplo Diplontic. अब इनमें थोड़ा सा डिफरेंस है। इस डिफरेंस को समझने के लिए, इस डिफरेंस को समझने के लिए यहां से स्टार्ट करते हैं। अ डोमिनेंट इंडिपेंडेंट, अभी ये जो बात हम कर रहे हैं इस दो पॉइंट में जो बात करने वाले हैं ये ब्रायोफाइट के लिए है। अ डोमिनेंट यानी कि फ्यूनेरिया की बात चल रही है। A dominant independent photosynthetic thalloid और erect phase is represented by a haploid gametophyte and it, it alternates with the short-lived multicellular sporophyte totally or partially dependent on the gametophyte for its anchorage and nutrition. All bryophytes represent this pattern. तो देखिए एक एक वर्ड को आप रिलेट करिए।
जब बोल रहा है डोमिनेंट, इंडिपेंडेंट, फोटोसिंथेटिक, इसका मतलब जब आज का लेक्चर हमने स्टार्ट किया तो स्टार्टिंग में जो ग्रीन कलर का पार्ट था फ्यूनेरिया का, ये पहली लाइन उसी के लिए यूज की जा रही है। और erect phase is represented by a haploid gametophyte. ठीक है, यहाँ तक की बात किसके लिए हो गई, ग्रीन कलर के पार्ट के लिए। अब इट अल्टरनेट्स, इट अल्टरनेट्स का मतलब क्या है कि भाई लाइफ का एक पीरियड तो इसने इस तरह से निकाल दिया, अब ये दूसरे पीरियड में जा रहा है, लाइफ के दूसरे पीरियड में। वहाँ क्या है, शॉर्ट लिव्ड मल्टीसेलुलर स्पोरोफाइट। वो जो ब्राउन कलर का स्ट्रक्चर था जिसमें फुट सीटा कैप्सूल बना हुआ था, उसकी बात चल रही है। और ये कैसा है, या तो ये टोटली या पार्शियली डिपेंडेंट होगा। अब क्योंकि हमने फ्यूनेरिया का एग्जाम्पल लिया था तो वहां पे तो कैसा था ये, पार्श-, अ, टोटली डिपेंडेंट था, और दूसरे किसी स्ट्रक्चर में, दूसरे किसी प्लांट में ये कैसा हो सकता है, पार्शियली डिपेंडेंट भी हो सकता है। और ये किस लिए ऐसा करेगा, इसको अपने, अ, इसको चाहिए थोड़ा सा प्रोटेक्शन और चाहिए न्यूट्रिशन, तो एंकरेज एंड न्यूट्रिशन। ये तो बात हो गई किसकी, ब्रायोफाइट की। अब ये वाला जो पैराग्राफ दिया हुआ है ये किसकी बात कर रहा है, ये बात करेगा sporo, uh, the diploid sporophyte is represented by a dominant independent photosynthetic vascular plant body. Vascular word use कर दिया, इसका मतलब किसकी बात चल रही है, टेरिडोफाइट्स की चल रही है। It alternates with the multicellular sporophytic और autotrophic independent but short lived haploid gametophyte. यहाँ, यहाँ जो गैमेटोफाइट होगा वो कैसा रहेगा, वो मल्टीसेलुलर होता है, सैप्रोफिटिक होता है, यानी कि डेड डिकेइंग मटेरियल पे सर्वाइव करेगा, और ऑटोट्रॉपिक होता है, यानी कि खुद से ही, अ, न्यूट्रिशन ये इवॉल्व कर लेगा, इंडिपेंडेंट होता है, और ये शॉर्ट लाइफ, अ, इसका टाइम पीरियड होता है। Such a pattern is known as haplodiplontic life cycle. All pteridophytes exhibit this pattern. अब जितने भी टेरिडोफाइट्स हैं उन सब में ये पैटर्न देखने को मिलेगा। अब एक यहाँ पे इस थोड़ा सा, अ, स्पेशल नोट है, ये क्या है, most algal genera are haplontic, some of them such as Ectocarpus, Polysiphonia, kelps are haplodiplontic. खास बात क्या है, अभी अभी बात की थी कि जो एल्गी होते हैं वो सारे के सारे कैसे होते हैं, Haplontic होते हैं, लेकिन ये जो हमने नाम दे दिए कौन कौन से, एक्टोकार्पस, पॉलीसाइफोनिया और केल्प, ये कैसे होते हैं, Haplodiplontic. और खास बात क्या है कि फ्यूकस जो है ना, ये तो पूरा Diplontic ही होता है, तो ये थोड़ा सा एक्सेप्शनल केस हो गया, इनको याद रखना है। अब ये जो दो पॉइंट अभी हमने डिस्कस किए हैं किसके, टेरिडोफाइट वाले, इनको और अच्छे से समझने के लिए ये जो दो पॉइंट थे, इस अगर आप चाहते हैं कि इसको अच्छे से समझा जाए तो इसके लिए आपको टेरिडोफाइट्स का लाइफ साइकिल देखना होगा। तो देखिए टेरिडोफाइट का लाइफ साइकिल जो है एनसीईआरटी से ही हमने, अ, लाइन टू लाइन लिया है, लेकिन हर एक लाइन के साथ जो रिक्वायर्ड डायग्राम था जो एनसीईआरटी में नहीं था उसको भी हमने यहाँ पे लिया है, तो इसलिए आप इसको जरूर देखें, लाइफ साइकिल ऑफ टेरिडोफाइट। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। In pteridophytes the main plant body is a sporophyte which is differentiated into true root, stem and leaves. जब ब्रायोफाइट की बात चल रही थी वहां पे क्या बोला था, root like, stem like and leaf like, लेकिन यहाँ क्या यूज कर रहे हैं, ट्रू। ट्रू वर्ड क्यों यूज कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे वैस्कुलर बंडल प्रेजेंट होता है। तो आप देख सकते हैं इस डायग्राम में ये लीफ है, लीफ का जो मिड, मिडल पार्ट है इसको रैचिस बोल रहे हैं, और ये इससे जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर निकल इनको पिन्ना बोल रहे हैं। पिन्ना के बाद पिन्यूल्स भी हैं इसमें, और फोल्डेड क्रोइजल लीफ भी हैं, और स्टाइप है यहाँ पे, राइजोम, रूट्स, फ्रॉन्ड, पूरा स्ट्रक्चर। तो ये हो गया। अब these organs possess well differentiated vascular tissue, बात पहले ही हो गई। Uh, the leaves in pteridophyta are small as in Selaginella. तो देखिए ये सेकेंड वाला जो डायग्राम है ये किसको, ये कौन सा है, ये किसका डायग्राम है, सेलेजिनेला का है। और इसकी लीव्स आप देख सकते हैं, वैसे तो दोनों डायग्राम में लीव्स लग रहा है जैसे सेम साइज की है, लेकिन ऐसा नहीं है, इसकी लीव्स बहुत छोटी होती हैं सिलेजिनेला की। और लेफ्ट साइड पे जो डायग्राम बना हुआ है ये फर्न का है और इसकी लीव्स बड़ी होती हैं, इसलिए क्या आप वर्ड यूज करेंगे, मैक्रोफिलस। तो फर्स्ट वाला हो गया मैक्रोफिलस और सेकेंड वाला हो गया माइक्रोफिलस। फिर नेक्स्ट पॉइंट है द स्पोरोफाइट्स बियर स्पोरेंजिया। अब ध्यान रखना है ये जो बॉडी आपने अभी देखा ये बॉडी कैसा है, हैप्लॉयड है या डिप्लॉयड है, तो आंसर है डिप्लॉयड है। स्पोरोफाइट जो है डिप्लॉयड है। और इसमें होता क्या है, इसके अंदर होता है स्पोरेंजिया। अब ध्यान से सुनिए, स्पोरोफाइट वो स्ट्रक्चर है जो क्या बनाएगा, जो बनाएगा स्पोर, और स्पोर जिस स्ट्रक्चर के अंदर होंगे उसको क्या बोलेंगे, स्पोरेंजिया। और ये स्पोरेंजिया आप यहाँ पे इस फर्स्ट डायग्राम में देख सकते हैं। ये देखिए लीफ के नीचे आपको ये ब्राउन कलर के स्पोरेंजिया दिखाई दे रहे हैं, और यहाँ से क्या बनने वाले हैं, यहाँ से बनेंगे spores. In some cases sporophylls में form distinct compact structure called strobili. अच्छा, कुछ केसेस में क्या हो सकता है, जैसे सिलेजिनेला या इक्विसीटम में, इन दोनों में ये कोन लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है।
और इसे क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं स्ट्रोबिलाई। फिर अगला है the sporangia produces produce spores by meiosis in spore mother cells. और जो स्पोरेंजिया है उसके अंदर स्पोर मदर सेल होती है, और स्पोर मदर सेल क्या प्रोड्यूस करेगी? स्पोर्स प्रोड्यूस करेगी। कैसे? मियोसिस से। यानी ये जो स्पोर्स होंगे कैसे होंगे? हैप्लॉइड होंगे। अभी तक हमने देखा पूरा जो प्लांट बॉडी तो कैसा था? डिप्लॉइड था, लेकिन जो स्पोर्स बन रहे हैं वो कैसे हैं? हैप्लॉइड। यानी कि अब ये क्या बनाने वाले हैं? अब ये गैमेटोफाइट बनाने वाले हैं। The spores germinate to give rise to inconspicuous. Inconspicuous का मतलब होता है जो बहुत क्लियर ना हो, बहुत क्लियर ना हो, और स्मॉल यानी छोटा, but multicellular free living mostly photosynthetic thalloid gametophyte. अब यहाँ पे ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये, ये तो स्पोरोफाइट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये क्लियर जो ग्रीन है, और ये वाला जो हल्का हल्का ट्रांसपेरेंट दिखाई दे रहा है इसी को क्या बोलते हैं? Prothallus. These gametophytes require cool damp shady places to grow. आप देख सकते हैं जो प्रोथैलस है इसमें आपको वाटर, अ, पार्टिकल्स दिखाई दे रहे हैं। तो ये जो प्लांट्स हैं ये कूल डैम और सैडी प्लेसेस में ही ग्रो करते हैं, और इस लिमिटेशन की वजह से इनका ज़्यादा स्प्रेडिंग नहीं हो पाता है, और इनको फिर वाटर भी चाहिए फर्टिलाइजेशन के लिए। The gametophytes bear male and female sex organ called antheridia and archegonia. तो यहाँ भी मेल ऑर्गन को, मेल सेक्स ऑर्गन को क्या बोलेंगे? एंथ्रीडिया, और फीमेल सेक्स ऑर्गन को आर्किगोनिया। वाटर का रिक्वायरमेंट होगा और उससे जो एंथेरोजॉइड होंगे वो एंथ्रीडिया तक पहुँच जाएँगे और जाकर के फ्यूज करेंगे और क्या बना देंगे? बना देंगे जाइगोट। अब ये जो जाइगोट है इसमें फिर डिवीजन स्टार्ट होगा और डिवीजन स्टार्ट हो करके फिर से क्या बन जाएगा? वही मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बनेगा, जिसको क्या बोलेंगे? स्पोरोफाइट बोलेंगे। यानी कि डोमिनेंट फेज, जो एक्चुअल फेज होता है जिस फॉर्म में रहते हैं ये प्लांट्स, वो वाला फॉर्म फिर से बन जाएगा। In majority of the pteridophytes all the spores are of similar kinds, such plants are called homosporous. अब ये इस एग्जाम्पल में आप देखें, यहाँ जो स्पोर्स बन रहे हैं सारे एक जैसे हैं, तो इस प्लांट को क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे होमोस्पोरस। आप देख सकते हैं इस डायग्राम में बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। स्पोरोफाइट, ये स्टार्टिंग में जो पिक्चर हमने आपको दिखाई है अभी, जिसमें दो तरह की लीव्स थी, मैक्रोफिलस और माइक्रोफिलस, और ये वाला स्ट्रक्चर जो गैमेटोफाइट है इसको प्रोथैलस हमने बोला था, ये वो है। तो ये होमोस्पोरस प्लांट का एग्जाम्पल हो गया। अच्छा, फिर general, uh, genera like Selaginella and Salvinia which produce two kinds of spores, macro and micro. यानी कुछ ऐसे भी टेरिडोफाइट्स हैं जिनमें स्पोर्स आइडेंटिकल नहीं होते हैं। तो इनको क्या बोल देंगे, इनको बोलेंगे हेटेरोस्पोरस। तो हेटेरोस्पोरस में एक होगा जिसका साइज होगा बड़ा, इसको बोलेंगे मेगास्पोर, और जिसका साइज होगा छोटा उसको बोलेंगे माइक्रोस्पोर। और ये दोनों अलग-अलग गैमेटोफाइट बनाएंगे। फिर भाई अभी तो एक जैसे सारे स्पोर्स एक जैसे हैं तो सारे गैमेटोफाइट जो बनेंगे वो एक जैसे बनेंगे, प्रोथैलस लाइक स्ट्रक्चर ही बनेगा। लेकिन यहाँ क्योंकि दो तरह के स्पोर्स बन रहे हैं तो दो तरह के गैमेटोफाइट भी बनेंगे, और एक को बोलेंगे मेल गैमेटोफाइट और एक को बोलेंगे फीमेल गैमेटोफाइट। अब इस डायग्राम में देख सकते हैं कि ग्रीन कलर का ये प्लांट बॉडी है जिसको क्या बोल रहे हैं, स्पोरोफाइट। स्पोरोफाइट का जो टर्मिनल पार्ट है, एपेक्स वाला पार्ट है, इसको बोल दिया स्ट्रोबिलस। अब स्ट्रोबिलस को थोड़ा सा और इनलार्ज करके देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं माइक्रोस्पोरेंजियम है, मेगा स्पोरेंजियम है। माइक्रोस्पोरेंजियम का मतलब है यहाँ माइक्रोस्पोर्स बनेंगे और मेगा स्पोरेंजियम का मतलब है यहाँ मेगा स्पोर बनेंगे। खास बात यह है कि माइक्रोस्पोर्स माइक्रोस्पोरेंजियम से बाहर निकल करके मेगा स्पोरेंजियम के अंदर जा करके फ्यूज करेंगे और फ्यूजन के बाद जो जाइगोट बनेगा वो कहाँ रहेगा, वहीं रहेगा, मेगा स्पोरेंजियम के अंदर ही रहेगा। यानी कि मेगा स्पोरेंजियम के अंदर रहने वाली बात ये तो बिल्कुल एंजियोस्पर्म में जैसा होता है वैसा हो गया। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये तो सीड फॉर्मेशन वाली हैबिट हुई जो कहाँ देखने को मिलती है, ये एंजियोस्पर्म्स में और जिम्नोस्पर्म्स में दे-, देखने को मिलती है। इसीलिए यहाँ पे एक लाइन यहाँ पे दी है, this event is precursor to the seed habit considered as an as important step in evolution. तो यानी कि हम कह सकते हैं कि सीड फॉर्मेशन का जो स्टार्टिंग है, है ना, ये कहाँ से, अ, सीड, अ, डेवलपमेंट का एक तरह से कहना चाहिए ओरिजिन कहाँ से स्टार्ट होता है, तो हम कह सकते हैं टेरिडोफाइट से। और ये फिर फाइनल जाकर के अ, कन्वर्जन कहाँ पे होता है, तो वो हो जाएगा जिम्नोस्पर्म्स में और एंजियोस्पर्म्स में। तो ये हो गया आज का लेक्चर। आई होप आपको ये अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह से और कुछ जो डिफिकल्ट टॉपिक्स हैं उन पे वीडियो बने तो आप कमेंट करके बताएं आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं।